Hello friends this is your friend Ashutosh and welcome to free experience with Ashutosh In this video मैं आपको बताने वाला हूँ job searching के बारे में कि आपको job searching कैसे करने चाहिए और मैंने जो अपने life में implement किये थे job searching के लिए जो चीजें implement किये थे तो मैं आपके साथ वाज share करने वाला हूँ जिसे कि आपकी job searching journey अच्छी हो सके और आपको ज्यादा से ज्यादा interview के लिए calls आसा कि और companies आपको approach करेंगे okay so stay in touch with this video क्योंकि इसमें आपको देने वाला हूँ में four tips जो कि रहेंगे आपके लिए बहुत जादा beneficial for job searching and in the end में आपको देने वाला हूँ एक bonus tip जो बहुत ही जादा necessary when it comes to job searching क्योंकि अगर वो नहीं होगा तो आपको proper company जो आपकी dream company है वो आपको approach करेंगी नहीं okay so stay in touch till the end for the best tips for job searching without making any more delay let's hop into it so first जो सबसे पहले tip में आपको दूंगा कि आपको जो नौकरी का portal है उसे active रखिए नौकरी.com के बारे में आपको पता रहेगा अगर नहीं पता है तो सबसे पहले जाके नौकरी.com पे एक profile बनाई है आपके नाम का उसमें सारे वो दिप्स तो definitely मुझे comment box में बता यह मैं definitely एक पूरा वीडियो बनाऊंगा उसके related and so first जो मैंने बताया नौकरी का जो portal है बहुत ही active रखिए active in the sense आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको उसे daily update करना पड़ेगा okay daily update करते रही है उसको कुछ ना वो changes करके save करिए जिसे की daily update रहे उससे आपका नौकरी प्रोफाइल active रहता है okay and वो में क्यों बता रहा हूँ आपको क्यों कि जितना मैंने notice किया है कि उस नौकरी is the best portal when it comes to job searching उससे सबसे ज्यादा calls वेगरे आते हैं मैंने खुद के मेरे तीन companies जो मैंने बोलते हैं ना कि जिन में काम किया है वो नौकरी से ही उन्होंने मुझे approach किया था okay so this is really necessary कि आपको जो नौकरी का पोर्टल है वो active रहे second is कि आपको LinkedIn पे active profile बनाना है और जो HR रहते हैं जो company के HR रहते हैं उनके साथ connection बनाके रखना है connection क्यों बनाना है क्योंकि HR जब भी कोई job posting करते हैं तो आपको सबसे पहले पता चल जाएगा और आप apply कर सकते हैं उस चीज़ों पे okay so make sure कि जो second important चीज़ है that is LinkedIn का जो profile है वो different companies के HR रहेंगे उनके साथ connection बनाके रखिए third is जो आपकी dream company है जिसमें आपको apply करना है जो भी companies आप गोलते हैं उनमें apply करना चाहते हो उनके website पे जाहिए official website पे जाहिए और career page पे जाके आपका resume submit करके रखिए okay यह आपको क्यों बता रहा होगी कि अगर आपने आपके dream company के आपका resume submit किया उसके बाद में आपके resume के according जो भी positions open होती है उसके लिए आपको वह company mail करती है और उसके बाद आप वह position के लिए apply कर सकते है okay so it is really necessary कि आपके dream companies में आप अपना submit करके resume जिसे कि आपकी job searching journey एक better way में हो सकती है and fourth important चीज़ है that is कि आपको जो आपका active network है आपके friends है family है उनके साथ actively connected रहना है क्यों रहना है क्योंकि अगर आपके for example friend किसी company में काम करता है तो अगर उसके company में कोई आपको जो पसंद है वह वाला role के लिए position खाली है तो आप उसमें apply कर सकते है और it is important क्योंकि references reference से जो भी candidates apply करते हैं उनको ज्यादा priority में behold किया जाता है उ okay so make sure कि आपके active रही है आपके आसपास जो friends है family है उनके साथ में okay so these were the four tips and आप मैं आपको बताने वाला हूँ fifth that is the bonus tip जो मैं आपको देने वाला हूँ and that is stay patient it is really necessary क्योंकि देखो अगर आपने एकाथ company में apply किया तो आपको उसका HR फटा से call ली करने वाला okay उनके पास भी list रहती है आपका number आने में time लगने वाला है so सबसे important is कि आपको patient रहना है आपको आपके dream company इसमें apply करके रखना है और patient रहना है क्योंकि आपका time आएगा थोड़ा late हो सकता है but definitely आपका resume वो process से go through करेगा okay so be patient while job searching it is really important और अगर आप patient हो तो definitely आपको आपके dream company में job ज़रूर म में आपको थोड़ी बहुत help मिल जाएगी अगर यह वीडियो आपके लिए helpful था तो definitely subscribe my channel and like this video stay in touch with free experience for more content thank you